हेलो वीवर्स, मॉमास फूड आइन ब्लाग में आप सभी का स्वागत है और आज हम बनाएंगे तूरई की मूग दाल तो फटा फट से देखते हैं कि हमें क्या क्या लगने वाला है तूरई, नमग, हल्दी पाउडर, जीरा, गार्लिक पेस्ट, हरा धनिया, मूग दाल और फ्रेश करी लियूज पहले हमें मूग दाल को अच्छे से उबाल कर लेना है जिससे कि वो सॉफ्ट हो जाए और एक पतेले में एक गलास पानी करम करने के लिए रख देना है अब हमें एक बर्तन लेना है उसमें ऑइल डाल लेना है गर्ब होने के बाद उसमें जाएगी करी लियूज, जीरा और राई उसके बाद लेज उनकी पेस्ट टालेंगे अच्छे से मिला लेंगे अब डालेंगे फ्रेश हरा धनिया और उसी के साथ टेमेटो भी जाएगा इसके साथ इसे अच्छे से भूरना है और अब अच्छे से भूरने के बाद हम डालेंगे लाल मिर्च और हल्दी अब हमेज में डालना है तूरही इससे पकाले और लास्ट में मुगडाल डाल लेंगे तो लास्ट में हमें डालना है पानी जो हमने साइड में रखा था बॉयल होने के लिए और लास्ट में हम डाल लेंगे मसाला, गरम मसाला और नमक तो देखो हो गई हमारी दाल आज धीमी करके इससे थोड़ी देर तक पकाए और अब ये खानी के लिए डेडी है थेंक्यू फॉर ओचेंग